इंटरनेट का बढ़ता क्रेज सेहत पर डालता है बेहद ही बुरा असर। नमस्कार, मैं रानी गुप्ता cureyen Ayurveda में आपका स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से हाजिर हूँ सेहत की बात आपके साथ में। हालांकि हम अक्सर आपको सेहत की बात आपके साथ में छोटी-छोटी बीमारियों के साथ इस बात से भी रूबरू करवाते हैं कि आप घर बैठे कैसे अपनी छोटी से बड़ी बीमारियों को आसानी से मात दे सकते हैं, क्योंकि आपके घर के किचन में ऐसी बहुत सी चीज़ें मौजूद होती हैं जिसका सेवन करने से आप सेहतमंद बने रहते हैं। लेकिन आज की इस खास पेशकश में हम आपको किसी बीमारी के बारे में रूबरू नहीं करवाएंगे, बल्कि इंटरनेट के जरिए यानी ऑनलाइन गेम्स के बारे में जानकारी हासिल करवाएंगे, जिससे बच्चों से लेकर युवाओं की सेहत पर बेहद ही गंभीर असर पड़ रहा है। क्योंकि आजकल का जो माहौल बना हुआ है, बच्चे अपनी पढ़ाई पर कम ध्यान देते हैं, बल्कि ऑनलाइन गेम्स ज़्यादा यूज़ करते हैं, या तो फिर फ़ोन लेके बैठ जाते हैं, या फिर इंटरनेट, या फिर घर में कंप्यूटर लगा होता है उस पर बैठकर दिन रात या फिर ये कहें कि चौबीसों घंटे गेम खेलने में इतना ध्यान लगा देते हैं कि उनको अपने खाने पीने का भी ध्यान नहीं रहता, जिससे सेहत पर बेहद बुरा असर पड़ता है। लेकिन ये सिर्फ बच्चों में ही नहीं, युवाओं में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि आजकल की यानी अगर भारत की आबादी की बात की जाए तो भारत में करीबन 75 से लेकर 80% लोग ऐसे हैं, चाहे उसमें बच्चे हों या फिर युवाएं, हर इंसान ऑनलाइन गेम का दीवाना है। इस दीवानगी में बहुत से लोग अपनी जान से भी हाथ धो बैठते हैं, क्योंकि आप इस बात से भली भांति वाकिफ भी होंगे कि कुछ महीने पहले ही एक गेम आया था जिसे हम कहते थे कि व्हील गेम था, जिसमें लोगों ने अपनी जानें भी गंवा देती थी। लेकिन इस आज के दौर में यानी आज के समय जो गेम सबसे लेटेस्ट चल रहा है वो है pubg game. जी हाँ, pubg game ऐसा एक गेम है जिसमें लोग अपने दिन रात यानी अपनी सेहत को मात देके या फिर खान पान का ध्यान ना रखते हुए इस गेम में इतना ध्यान आकर्षित कर देते हैं कि अपने कामों की तरफ ध्यान भी नहीं देते। लेकिन अक्सर मैं आपसे अकेले नहीं मिलती हूँ सेहत की बात आपके साथ में, मेरे साथ मेरी सहयोगी हमेशा दीपिका टंडन जी मौजूद होती हैं। दीपिका टंडन जी, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ कि आप मेरा सहयोग देती हैं। आज के इस खास पेशकश में आपने सुन ही लिया होगा कि हम बात कर रहे हैं pubg game के बारे में। तो आप दर्शकों को बताइए कि पहले pubg game होता क्या है?
जी, pubg game जो है ये एक ऑनलाइन गेम है जिसे अक्सर हम अ, सिर्फ़ युवा लोगों को ही नहीं, बच्चों को ही नहीं, आजकल की हमारी जो ओल्ड जनरेशन है उनको भी खेलते हुए देख रहे हैं। अभी अ, रानी जी अभी 2-3 दिन पहले मैं मेट्रो में सफ़र कर रही थी और सफ़र के दरमियान मैंने देखा कि 90% लोग मेट्रो में भीड़ होने के साथ-साथ लेकिन मोबाइल में उनका ध्यान है, मोबाइल में लगे हैं, वो pubg game खेल रहे हैं और ये वहीं से मैंने उस पे रिसर्च करना शुरू करा कि इस गेम के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, लोग इतना क्यों आकर्षित हैं इस गेम की और क्यों वो इस पे इतना ध्यान दे रहे हैं कि उनको ये नहीं पता कि कब अ, स्टेशन आ रहा है, कब नहीं आ रहा है।
हम्म।
इतनी भीड़ होने के बावजूद भी वो गेम में बिज़ी हैं, क्यों?
फिर मैंने कुछ बच्चों के ऊपर रिसर्च करी, मैंने देखा कि बच्चे ज़्यादातर क्या करते हैं कि आज की डेट में 95% पेरेंट्स जो हैं वो वर्किंग हैं। बच्चे स्कूल से आते हैं, स्कूल से आने के बाद कपड़े भी चेंज नहीं करते, खाना भी नहीं खाते, पहले वो मोबाइल लेकर बैठ जाते हैं और वो किसी भी चीज़ पर ध्यान नहीं देते, जिसके कारण वो गर्दन में दर्द जैसी बात तकलीफ़ का शिकार हो रहे हैं। बच्चों की आंखों पे मोटे मोटे लेंस का चश्मा लगा हुआ है क्योंकि उनकी आंखें वीक हो रही है। मोबाइल से निकलने वाली रेडिएशन आपके बच्चे की आंखों को गंभीर तरीके से नुकसान पहुंचाती है, जिसका हमें ये लगता है कि शायद बच्चा के ऊपर पढ़ाई का प्रेशर है या फिर आज की पॉल्यूशन भरी दुनिया ऐसी है कि जिसके कारण बच्चे की आंखों पे समस्या रही। नहीं, बच्चे की आंखों में समस्या आने का जो मेन कारण है वो यही है कि बच्चे आजकल सबसे ज़्यादा मोबाइल की ओर ध्यान दे रहे हैं। अब माँ बाप, कुछ माँ बाप होते हैं जो बहुत ध्यान देते हैं, अवेयर भी रहते हैं, वो सोचते हैं कि हम बच्चों के हाथ में मोबाइल नहीं देंगे तो घर पे कंप्यूटर सिस्टम होता है, लैपटॉप होता है, बच्चे उसमें वो गेम खेलना शुरू कर देते हैं, बच्चे और साइट्स खोल के गेम्स निकाल लेते हैं। तो जिसका कारण ये बनता जा रहा है कि आज युवा ही पीढ़ी नहीं, बच्चे ही नहीं, ओल्ड जनरेशन के लोग भी इस गेम में इतने आकर्षित है इस गेम की ओर कि वो बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रहे कि किस समय उनको खाना खाना है, किस समय उनको रेस्ट करना चाहिए, किस समय में उनको अपनी पढ़ाई करनी चाहिए, किस समय में उनको क्या काम करने चाहिए।
बिल्कुल।
ये एक बहुत ही गंभीर समस्या बनी हुई है और आज इसी गंभीर समस्या पर चर्चा लेके हम आपके साथ मैं हाजिर हुई हूँ और मैं चाहती हूँ कि दर्शकों तक मैं ये बात पहुँचाऊँ कि इसके कितने गहरे गंभीर नुकसान हैं उनकी सेहत के लिए।
जैसा दीपिका टंडन जी ने बताया कि इंटरनेट पे अगर आप लगातार काम करते हैं या फिर घंटों ऑफिस में बैठ के कंप्यूटर काम करते हैं तो आपकी आंखों पर इफ़ेक्ट पड़ता है। तो आप खुद ही इस बात से रूबरू हो गए होंगे कि अगर एक बच्चा चौबीसों घंटे इंटरनेट पर गेम खेलता है और अगर पबजी जैसा फेमस गेम खेलता है तो आप खुद समझ जाइए कि उसकी आंखों पर कितना गंभीर प्रभाव पड़ता होगा। हालांकि हमारी आंखें बेहद ही नाजुक अंगों में से एक होती है। हम ये भी बोल सकते हैं कि हमारी आंखें बहुत ही ज़्यादा नाजुक होती है, जिस पे अगर एक छोटा सा कंकड़ भी चला जाए या धूल भी चला जाए तो हमारी आंखें बंद होनी शुरू हो जाती है। तो आजकल की युवा अवस्था हो या फिर बच्चे हो, हर इंसान अपनी आंखों का ध्यान ना रखते हुए इंटरनेट पर दिन रात घंटों काम करता है। लेकिन आज हम इसके और भी साइड इफ़ेक्ट बताएंगे कि इस गेम के खेलने के और क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो दीपिका जी, आप ये कहीं ना कहीं मानती हैं कि अगर हमारे गलत खान पान के कारण हमारी याददाश्त पर असर पड़ता है, तो क्या पबजी जैसे गेम के कारण भी हमारी याददाश्त पर असर पड़ता है या खास तौर पर बच्चों की याददाश्त पे?
जी बिल्कुल, ये सब जो गेम्स होते हैं वो जो हमारे को उनसे जो रेडिएशंस निकलती हैं, बच्चे उनमें जो ध्यान आकर्षित कर लेते हैं उसकी वजह से वो और चीज़ों को भूलते चले जाते हैं, उन और चीज़ों पे उनका ध्यान नहीं रहता, वो हमेशा अपने फ़ोन की तरफ ध्यान देते हैं, सिस्टम की तरफ ध्यान देते हैं, या फिर वो उस गेम के अकॉर्डिंग माइंड लगाना शुरू कर देते हैं कि इस गेम में किस तरीके से अपना एनर्जी लेवल लगाना है, हमें किस तरीके से इस गेम के लिए जीतना है।
बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें हमारी याददाश्त को कमज़ोर करती हैं, क्योंकि अगर हमारा कॉन्सेंट्रेशन अगर एक ही चीज़ पर है तो हम उसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, उसी चीज़ को देख रहे हैं, तो हमारा ध्यान किसी और दूसरी तरफ आकर्षित हो ही नहीं रहा है।
बिल्कुल।
तो ये सबसे बड़ी समस्या है कि इसके कारण हम और चीज़ों को भूल जाते हैं जो कि हमारी याददाश्त पे बहुत गंभीर रूप से उसका असर दिखाई देना शुरू हो जाता है। वही याददाश्त कमज़ोरी का कारण बन जाता है और इसका बहुत नुकसान आपको पहुँचता है कि आप अगर अपने और काम भूल जाते हैं बच्चे अपनी आप देख रहे हैं कि पढ़ाई में लगातार बच्चों को नुकसान हो रहा है कि वो इस गेम की तरफ जितना आकर्षित हो रहे हैं, वो अब अब फाइनल टर्म्स जैसे आने वाले हैं बच्चों के, तो बच्चों का ध्यान वहाँ से हटा के उनका फाइनल टर्म्स पे जाना बहुत ज़रूरी है कि उनको उसकी तैयारी करनी चाहिए।
बिल्कुल।
लेकिन मैं ये देख रही हूँ कि लगातार बच्चे इस गेम में लगे हुए हैं और अगर मैंने कुछ बच्चों से इस गेम के बारे में बात भी करी कि आपको इस गेम में क्या ऐसा मिलता है खेलने के लिए, तो वो बताते हैं कि इसमें एक आर्मी मैन है और सामने से कुछ दुश्मन है, हमें उनको मारना है, तो हमें अपना माइंड वहाँ यूज़ करना है, वहाँ एनर्जी लगानी है, किस तरीके से हमने अपने सामने वाले दुश्मन को मारना है।
मारना होता है।
तो ये एक आप खुद ही सोचिए कि अगर बच्चों के दिमाग पर पहले से ही नेगेटिविटी का असर आ रहा है कि हमें कुछ अ, वहाँ पे कुछ अलग करना है, वहाँ पे मतलब हमें जीतना है, तो आप सोच ही सकते हैं कि वो बच्चे किसी और तरफ अपना ध्यान लगा ही नहीं सकते हैं।
बिल्कुल।
तो इसका बहुत ही गंभीर अ, ब- चर्चा है, इसके बारे में पेरेंट्स काफ़ी हद तक परेशान हैं। मेरी कुछ पेरेंट्स से भी बात हुई, उन्होंने भी मुझे यही कहा कि अ, हम इस चीज़ को लेके बहुत परेशान हैं, हम अपने बच्चे का ध्यान दूसरी तरफ कैसे आकर्षित करें, तो आप इसका कोई हमें हल बताइए इस बारे में।
जी हाँ, बिल्कुल दीपिका टंडन ने बिल्कुल सही कहा कि कहीं न कहीं बच्चों की याददाश्त पर इसका बेहद ही बुरा असर पड़ता है, जिससे वो अपनी पढ़ाई-लिखाई पर भी ध्यान आकर्षित नहीं कर पाते हैं और अधिकतर कम मार्क्स से यानी सिर्फ पासिंग मार्क्स से पास हो जाते हैं। जो बेहद ही गंभीर करने वाली बात है, क्योंकि कहा जाता है कि बच्चे देश का भविष्य होते हैं और जब बच्चे ही इंटरनेट पर लगे हों तो देश का क्या भविष्य बनेगा। लेकिन अगर देखा जाए तो एकाग्रता की भी कमी आती है। क्या आप ये मानती हैं कि एकाग्रता की कमी आती है? क्योंकि कॉन्सन्ट्रेट एक बहुत बड़ी चीज़ है। अगर हम एक चीज़ पे फोकस करेंगे तो हम उस चीज़ को हासिल कर लेते हैं, जहाँ तक मेरा अनुभव है। कहा जाता है कि हमेशा अपने लक्ष्य के लिए गोल रखिए, तो कहीं ना कहीं बच्चों का ध्यान एकाग्रता की अगर मान बात की जाए तो कहीं ना कहीं पढ़ाई से हटकर गेम की तरफ ज़्यादा लग रहा है। और हालांकि pubg game तो काफ़ी फेमस गेम है।
रानी जी, जब आपका और हमारा समय था, हमारा बचपन था, तो हमारा हम फिजिकल एक्टिविटी वाले गेम्स ज़्यादा खेलते थे, जिसके कारण हम काफ़ी हद हद तक स्वस्थ भी रहते थे, हमारे माता-पिता को चिंता भी नहीं होती थी और एक समय दायरा था कि हमें इस समय में खेलना है, इस समय में पढ़ना है और इस समय में हमें भोजन करना है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन आज के बच्चों का कोई समय का दायरा नहीं है, वो किसी भी समय इस गेम को खेलने लगते हैं। और अगर आपको और मुझे अगर जैसे मोबाइल जैसी चीज़ मिल जाए, अगर उसके अंदर हमें कोई ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ मिल जाए, तो शायद आप और मैं भी एक दूसरे के करीब बैठकर भी बात नहीं करेंगे।
बिल्कुल।
तो यही कारण है एका एकाग्रता की जो कमी बच्चों में देखी जा रही है, बच्चों के अंदर जो एक दूसरे से जुड़े रहने की कमी देखी जा रही है कि उनका ध्यान इंटरनेट की तरफ ज़्यादा हो गया है, वो और फ्रेंड्स की तरफ ध्यान नहीं देना चाहते। इसी कारण ये समस्या बच्चों में देखी जा रही है कि वो अकेलापन ज़्यादा अ, फी अ, च- मतलब अच्छा समझने लगते हैं कि अ, वो पेरेंट्स के साथ भी बैठना पसंद नहीं करते, अपने पेरेंट्स के साथ किसी चीज़ को डिस्कस करना पसंद नहीं करते। इस चीज़ को लेके बहुत सारे पेरेंट्स इस अ, बात से गंभीर तरीके से परेशान भी है कि हमारे बच्चे हमें समय नहीं देते, या वो ये सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को समय नहीं दे पा रहे हैं, या कारण यही बना हुआ है कि ये गेम जो है बच्चों को उनके माता-पिता से, उनके फ्रेंड से और उनके और भी अ, सोशल लाइफ़ से दूर करता चला जा रहा है।
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा दीपिका टंडन जी ने। एक इंटरनेट एक ऐसा ज़रिया है जिससे इंसान अपनी ही ज़रूरतों की चीज़ों से दूर जाता है, साथ ही अपनी फैमिली से भी दूर चला जाता है, क्योंकि इंटरनेट से चिपका हुआ जो होता है। लेकिन आपको बता दें कि pubg game के कारण जो बच्चों और युवाओं में बीमारियाँ होती हैं, वो पहला होता है गर्दन का दर्द, यानी पीठ और गर्दन का असहनीय दर्द। तो दूसरा दर्द, जो दूसरी परेशानी होती है वो होती है एकाग्रता की कमी, तीसरी याददाश्त का कमज़ोर होना, चौथा तनाव और डिप्रेशन का होना, क्योंकि अगर गेम में आपको जीत हासिल नहीं मिलती तो कहीं ना कहीं आप तनाव से ग्रसित हो जाते हैं, क्योंकि आप एक इसे इंटरेस्टेड गेम मानते हैं। तो बेहतर होगा अगर आप इन सारी चीज़ों से बचना चाहते हैं, इन सारी समस्याओं से बचना चाहते हैं, तो pubg game का कम से कम खेलें या फिर इसको ना ही खेलें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आप इसकी बजाय या फिर बच्चों के लिए ख़ास तौर पर अगर pubg game की बजाय पढ़ाई लिखाई में अपना ध्यान आकर्षित करते हैं या फिर फिजिकल एक्टिविटी में ध्यान आकर्षित करते हैं तो उनकी सेहत पर बेहद ही सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, साथ ही वो बीमार नहीं पड़ते। तो दीपिका टंडन जी, मुस- अ, मेरा आपसे एक आखिरी सवाल है कि माँ बाप को किन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे pubg game की तरफ ज़्यादा आकर्षित ना हो?
सबसे पहले तो उनको इंटरनेट की सुविधा कम दें, इंटरनेट की सुविधा अगर आप देना भी चाहते हैं उनको तो सिर्फ़ आप उनकी पढ़ाई के समय दें, ताकि वो अपनी पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ों को अ, सर्च कर सकें और उस पे ध्यान दे सकें। क्योंकि आजकल के ज़माने में अ, बहुत ऐसा होता है मेरी भी एक डॉटर है और उसके स्कूल से भी ट- टीचर्स कह देते हैं कि ये वाली इमेजेस लेकर आना, वो इमेजेस लेके आना, तो बच्चे बहुत हद तक कुछ वर्ड्स के अ, डेफ़िनेशन के लिए, कुछ इमेजेस के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। पर वो एक अच्छा इस यूज़ है इंटरनेट का। तो आप जब भी अपने बच्चे को इंटरनेट दें तो वो पढ़ाई के समय दें अगर उसकी ज़रूरत है तो और थोड़ा-सा समय आप अपने बच्चे को दें, आप उसके साथ बैठें, उससे पूछें और देखें कि वो क्या कर रहा है।
हम्म।
मोबाइल का यूज़ कम से कम करने दें, रात के समय बच्चों को मोबाइल का यूज़ बिल्कुल ना करने दें, ताकि बच्चे सही समय से सोएँ, सही समय से उठें, तो इससे उनकी याददाश्त भी कमज़ोर नहीं होगी, उनका माइंड भी फ्रेश रहेगा और उनकी आँखों पर भी कोई अ, गहरा असर नहीं आएगा। सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने बच्चे पे थोड़ा-सा समय दें और ध्यान रखें कि आपका बच्चा किस समय में क्या कर रहा है, इंटरनेट में क्या कर रहा है, क्योंकि इंटरनेट में एक pubg game नहीं, बहुत सारी साइट्स भी ऐसी हैं कि कुछ वर्ड्स लिखने के बाद कुछ साइट्स गलत ओपन हो जाती हैं, तो आप सबसे पहले ध्यान दें कि आपके मोबाइल में आप उन साइट्स को भी ब्लॉक करें ताकि आपके बच्चे पे कोई भी गहरा प्रभाव ना पड़े, कोई गलत प्रभाव ना पड़े और आपका बच्चा बिल्कुल सही तरीके से सही राह पर चले।
बिल्कुल सही कहा दीपिका टंडन जी ने। अगर माँ-बाप अपने बच्चों पर ज़्यादा ध्यान देंगे तो वो pubg game में अपना इंटरेस्ट नहीं रख पाएंगे, साथ ही अपनी सेहत का भी खास ख्याल रख पाएंगे। तो बेहतर होगा माँ-बाप को अपने बच्चों की तरफ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि वह सेहतमंद बने रहे।
तो इस खास पेशकश में इतना ही, लेकिन उससे पहले मैं दीपिका जी का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि उन्होंने मेरे साथ मेरी सहयोगी बनकर आपको बताया कि pubg game के क्या नुकसान होते हैं। लेकिन आज के इस खास पेशकश में इतना ज़रूर, लेकिन एक बार फिर से मुलाकात होगी एक नई खास रिपोर्ट के साथ, ऐसे ही एक नई गेम के साथ या फिर एक सेहत की जुड़ी बात के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त, साथ ही मेरे cureyen Ayurveda चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे चैनल की हर लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचे तो आप cureyen Ayurveda चैनल के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार।